Good morning, good afternoon, good evening. तो कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों? काफ़ी टाइम के बाद वीडियो अपलोड हो रही है। I know very well, दो हफ्ते हो चुके हैं। कुछ मैं अपने काम से प्लस कुछ तबीयत के नाम से थोड़ा लेट हो गया है। आज हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। लास्ट टॉपिक जो था हमारा वो था क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिसको हमने बहुत ही अच्छी तरीके से I hope complete किया है। और मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने हर मेथड, हर पॉइंट को अच्छे से सुना, समझा और उसकी प्रैक्टिस की है। तो आज हम शुरू करने वाले हैं Trigonometry, जो कि टेंथ में फर्स्ट टाइम आता है। फिर उसके बाद अगर आप इलेवेंथ में मैथ्स लेते हैं तो Trigonometry तो फेस करनी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज ये एक इंट्रोडक्शन क्लास है, कोई बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी। फटाफट कुछ Trigonometry के बारे में जानते हैं कि आखिर इस चैप्टर में क्या है, क्या है, कैसे करना है, सब कुछ हम थोड़ा-थोड़ा उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, और आप अच्छी तरह जानते भी होंगे कि Trigonometry जो है वो टोटल पूरा बेस्ड है आपके राइट एंगल triangle पे। ओके, तो चलिए हेडिंग डालते हैं और शुरू करते हैं अपन Trigonometry का पहला चैप्टर, जिसका नाम है trigonometry ratio. चलिए ट्रिग्नोमेट्रिक, फिलहाल अपन ये हेडिंग डालते हैं। रेशियो है क्या है, टॉपिक उसी से शुरू होने वाला है। चलिए, तो जैसा कि आप ये अच्छी तरीके से जानते हैं या नहीं भी जानते तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये चैप्टर जो है वो आपके स्पेशली राइट एंगल triangle पे बेस्ड है। क्लियर? राइट एंगल triangle आप जानते हैं, जिसमें एक एंगल आपका 90 डिग्री हो, हाइपोटेनस है, पाइथागोरस थ्योरम भी आप अच्छी तरीके से जानते हैं। तो आखिर में ये Trigonometry जो है उसका पर्पस क्या है, चैप्टर बना क्यों है, क्यों ये कंसेप्ट हम सीख रहे हैं, क्या कारण है और आगे इसका नॉर्मल लाइफ में उसका क्या यूज़ है। तो Trigonometry आप ये इंग्लिश में तो नाम देख ही रहे हैं, मैं आपको साथ ही साथ इसका मीनिंग बताने के लिए आपको उसको हिंदी में भी बताना चाहूँगा, ये मेरी इच्छा है। इसका हिंदी में इसका नाम है त्रिकोणमिति, राइट। तो मैं इसको डिक्टेट भी कर देता हूँ, त्रिकोणमिति, राइट है सर। मात्रा वात्रा आप देख लीजिएगा। हम्म, तो यहाँ पे आप इतना तो हिंदी समझते होंगे या थोड़ा सा संस्कृत से रिलेटेड पॉइंट समझते होंगे कि त्रि का मतलब होता है तीन, फाइन, कोण का मतलब होता है एंगल, राइट, और मिति मीन्स मेथड।
ये भी आप जानते होंगे, राइट। तो तीन एंगल से रिलेटेड जो भी आपका डायग्राम है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए, उसके बारे में जानने के लिए, उसका क्या लॉ है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ एक मेथड के द्वारा हम समझेंगे, which is called त्रिकोणमिति, या फिर आपके चैप्टर का नाम है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, जो हम चैप्टर अभी स्टार्ट करने वाले हैं। फाइन। तो मैंने यहाँ पे आपको पहले डिक्टेट कर दिया है कि ये जो है राइट एंगल triangle पे बेस्ड है फिलहाल आपके टेंथ के सिलेबस के अकॉर्डिंग। आगे कुछ नई चीज़ें आएंगी तो बिल्कुल आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो यहाँ पे हम इस डायग्राम के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत। ये आपको अच्छी तरीके से पता है, ये है आपका बेस, ये है हाइपोटेनस और ये है आपका परपेंडिकुलर, राइट। अब ये जो सारी साइड्स हैं, क्लोज डायग्राम है, आपको दिख रहा है, यहाँ पे राइट एंगल triangle तो है ही है, साथ में दो एंगल आपके और हैं। तो ये जितने भी एंगल या साइड जिस भी स्लोप में या जिस भी एंगल से जुड़े हैं और एक क्लोज डायग्राम बनाए हैं, इनका एक प्रॉपर रेशियो होता है। तो trigonometry में इन तीनों साइड तीनों एंगल से रिलेटेड एक कॉम्बिनेशन बनाया गया है और वो वर्ल्ड वाइड सेम है, कांस्टेंट है, उनको फिक्स कर दिया गया है। मेन आपके दो एंगल होते हैं, वो है साइन थीटा और कॉस थीटा, राइट। अभी मैं आ रहा हूँ कि वो साइन थीटा कॉस थीटा है क्या, सिंपल तरीके से समझेंगे, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं करेंगे, कंफर्टेबल तरीके से आराम से। अब यहाँ पे ये 90 डिग्री तो आपको सभी को पता है कि triangle में कैसे भी घुमा लूँ तो 90 डिग्री तो आपको सामने ही हाईलाइट हो जाएगा, सीधी सी बात है, ये और ये तो सामने दिख रहा है। लेकिन मेन क्वेश्चन आता है कि ये एंगल का और ये एंगल का। तो यहाँ पे जिधर भी मैं अगर पर्टिकुलर कोई डिग्री आपको पहले दूँ, राइट, जैसे कि डिग्री को हम शो करते हैं थीटा से, थीटा एक ग्रीक वर्ड है, वहाँ से लिया गया है, इसको बोला जाता है थीटा, क्यू टाइप का हमारे इंग्लिश के लेटर के जैसा मिलता जुलता है। तो जिस तरफ भी थीटा होगा, ये या ये, ये बात ध्यान रखिएगा, ये जो लाइन में बोलने वाला हूँ ये अलग-अलग बुक में और अलग-अलग टीचर के अकॉर्डिंग अलग-अलग बातें कही गई है। सिंपली मैं ये बोल रहा हूँ, जिधर थीटा है उस तरफ ही क्या होता है, आपका बेस होता है। क्लियर है, क्योंकि उसको माना गया है ऐसा। अगर मैं इसको इस तरीके से बनाऊं, दूसरा triangle ले लूं, यहाँ पे अगर मैं थीटा ले लूं, ठीक है, आपका साइड का नाम तो चेंज हो सकता है, ए बी सी तो कहीं भी घूम सकता है, लेकिन अब थीटा किधर है, ये, तो यहाँ पे ये क्या कहलाएगा, बेस, और ये कहलाएगा परपेंडिकुलर, यहाँ पे ये कहलाएगा हाइपोटेनस, तो फिक्स है, वो तो चेंज हो ही नहीं रहा, देख सकते हैं हम।
तो जहाँ पे थीटा होता है वहाँ पे होता है आपका बेस, प्रैक्टिकली और वर्ल्ड वाइड भी क्लियरली। किसी भी बुक में कहीं से भी आप उठा के देख लीजिए, किसी भी नेट में भी देख लीजिए, यूट्यूब में देख लीजिए, आपको यही बात अलग-अलग तरीके से बताई जाएगी। तो जो चीज़ अच्छी लगे वो आप अपने दिमाग में फ्रीज कर लीजिए। तो फिलहाल थीटा जिधर होता है वहाँ पे होता है आपका बेस। ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था। अब उस थीटा के अकॉर्डिंग आप सारे साइड्स और एंगल को एक स्पेसिफिक रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। चलिए बच्चों, एक फ्रेश डायग्राम बनाते हैं, उससे हम अच्छी तरीके से समझते हैं। तो ये मेरा एक राइट एंगल triangle है, ये आपका ए, ये बी और ये सी। मैंने यहाँ पे लगा दिया, डिक्टेट कर दिया। तो जिधर थीटा है वहाँ पे क्या है आपका बेस है, ये तो आपको पहले से क्लियर है। ये हो गया, ये परपेंडिकुलर और ये हो गया आपका हाइपोटेनियस, सैंड हाइट। अब ये जो क्लोज फिगर बना है, बार बार मैं आपको बोल रहा हूँ क्लोज फिगर, क्योंकि क्लोज फिगर के बिना तो कहानी आगे बढ़ेगी नहीं। तो ये जितनी भी साइड्स हैं एक प्रॉपर रेशियो में एक दूसरे से इंटरसेक्ट हो रही है, मीट हो रही है। तो यहाँ पे उनका एक फिक्स, क्योंकि यहाँ पे तीन ही तो साइड है, हाइपोटेनियस तो वैसे ही फिक्स है, आप उसको कहीं भी इधर उधर कहीं भी डायग्राम को आप घुमा लीजिए, हाइपोटेनियस तो चेंज होने से रहा, सिर्फ बेस और परपेंडिकुलर का ही खेल हो रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको बोलूँ कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस, ये दोनों का कॉम्बिनेशन ही बन रहा है, हाइपोटेनियस फिक्स आपका है, सिर्फ परपेंडिकुलर और बेस जो है वो थीटा के अकॉर्डिंग जो है, एंगल के अकॉर्डिंग वो चेंज हो रहा है। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस पहला रेशियो, दूसरा ratio base upon hypotenuse. Clear? ये दो रेशियो आपको क्लियरली दिख रहे हैं, क्योंकि उस परपेंडिकुलर भी हाइपोटेनियस के साथ यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है या मीट हो रहा है, बेस भी हाइपोटेनियस के साथ यहाँ पे मीट हो रहा है। परपेंडिकुलर बेस भी हो रहा है, उसको भी अपन डिस्कस करेंगे, लेकिन मेन जो है शुरुआत कहाँ से हुई है और जिससे पूरी की पूरी Trigonometry बनी है। तो इस रेशियो को हमने एक कांस्टेंट नाम दिया, वो नाम है sine, और साथ में थीटा जो है वो आपका एंगल। सेम एज जो बेस और हाइपोटेनियस है उनको मैंने, मैंने एक नाम दे दिया cos theta, which is base upon hypotenuse. अच्छे से लिख लेते हैं, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse और cos theta is equal to base upon hypotenuse. अब इन दोनों को अगर आप ध्यान रखेंगे तो Trigonometry में आगे जितने भी कंसेप्ट आने वाले हैं वो आपको बिल्कुल चुटकियों में क्लियर हो जाएंगे। अब जरा गौर कीजिए, अभी मैंने क्या बताया था, ये रेशियो हो गया, ये रेशियो हो गया, अब बचा ये रेशियो। क्लियर? तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन को बोला जाता है टैन थीटा, नाम दिया गया है Tan theta which is perpendicular upon base. अब ये तीन रेशियो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे साइन। अब ये तीन रेशियो आपको बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। साइन थीटा मतलब साइन थीटा एक्चुअल में क्या है मैं फिर से बता रहा हूँ, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस जहाँ मिल रहे हैं वहाँ पे एक एंगल बन रहा है, वो एक प्रॉपर रेशियो है और वो रेशियो जो है वो साइन थीटा कहलाता है। थीटा मीन्स डिग्री। एक प्रॉपर रेशियो में, एक प्रॉपर स्लोप में एक दूसरे से टकरा रहे, तो स्लोप मीन्स जब वो आके मिल रहे हैं, वो एक पॉइंट पे मीट हो रहे हैं, उस पॉइंट को अपन बोलते हैं थीटा। सेम एज बेस और हाइपोटेनियस यहाँ पे आके मिल रहे हैं तो वो कॉर्नर मीन्स थीटा, उसका नाम है कॉस थीटा। और क्या-क्या मिल रहे हैं, बेस और हाइपोटेनियस। अब यहाँ पे परपेंडिकुलर बेस भैया इसको भी क्यों छोड़े, तो उसको हमने नाम दे दिया टेन थीटा, जो है आपका P by P by B का रेशियो। तो ऐसा ध्यान रखिएगा, ये मैं आपको स्पेशली बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आगे तो आपको आइडेंटिटी मतलब मीन्स इसी के बिहाफ में चैप्टर ख़त्म करने हैं, लेकिन बेसिक चीज़ ये है कि ये रेशियो ये है, ये रेशियो ये है, यही प्रैक्टिकली सही चीज़ है। क्लियर है? हम्म, बाकी आपको पता है बीच में इक्वल टू है तो L H S equal to R H S, ये तो पुरानी बातें हैं। आगे बढ़ते हैं। अब क्या हो रहा है, Trigonometry का कंसेप्ट जो दिया गया है उसमें अब इन रेशियो को आगे यूज़ किया गया है। कैसे भाई, पढ़ने वाला परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस पढ़ सकता है, कोई दूसरा स्टूडेंट या कोई दूसरा इंसान है तो वो हाइपोटेनियस परपेंडिकुलर भी पढ़ सकता है, क्यों नहीं पढ़ सकता भाई, जिसकी नज़र जहाँ पहले पड़े। हमने बी बाय एच पढ़ा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो ठीक है भैया, लेकिन किसी की नज़र पड़ गई वो हाइपोटेनियस अपॉन बेस पढ़ लिया, तो किसी ने पी बाय बी पढ़ा और किसी ने बी बाय पी पढ़ा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। भैया पढ़ने वाले को तो नहीं टोक सकते। तो इसी कंसेप्ट को उन्होंने क्या प्रेजेंट किया है, जरा देखिए कि अगर ये रेशियो पलट जाए हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, तो ये तो चेंज हो गया, क्योंकि पहले मैं इधर से ऐसा पढ़ रहा था, अब मैं उधर से ऐसा पढ़ रहा हूँ। तो ये रेशियो को भी उन्होंने एक बढ़िया सा नाम दिया जिसका नाम है कॉसेक और साथ में theta. Same as hypotenuse upon base, इसका भी फिक्स नाम दिया सेक थीटा, फिर इसका भी नाम उन्होंने दिया base upon perpendicular which is cot theta. अब बताने बताने वाले के ऊपर अलग-अलग चीज़ें दिमाग में बैठे रहती है। किसी ने कहा कि इसका रेसिप्रोकल ये है, बिल्कुल सही बात है, इसका रेसिप्रोकल ये है, ये भी सही है, इसका रेसिप्रोकल ये है।
लेकिन मेन चीज़ ये है कि भाई P बाय एच है तो H बाय P भी हो सकता है। तो हमको यहाँ पे छः रेशियो आपको मिल गए, किसके साइड के अकॉर्डिंग, उनके स्लोप के अकॉर्डिंग, उनके एंगल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मेन कहानी शुरू होती है ये P बाय एच और P by sorry B by H से, परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस और बेस अपॉन हाइपोटेनियस। फिर लास्ट में ये दोनों बचते हैं तो उनको मैंने टेन थीटा का नाम दे दिया। क्लियर। और tangent का मतलब भी होता है, मैं यहाँ पे स्पेशली इसके बारे में बोलना चाहूँगा क्योंकि ये फ्यूचर में बहुत टकराने वाला है। अगर आपने मैथ्स लिया तो ये टेन थीटा जो है इसको स्लोप ही बोला जाता है। Tangent आपको पता होगा, अगर आपने सर्कल किसी टॉपिक में पढ़ा होगा तो tangent क्या होता है कि सर्कल के किसी पॉइंट को टच करते हुए एक लाइन जा रही है तो उस लाइन को, उस कंडीशन को, उस सिचुएशन को बोला जाता है tangent, मीन्स स्लोप। और स्लोप दूसरा ये भी होता है भाई कि वो किस वे में आ रहा है, टकरा रहा है या मिल रहा है, तो उसको बोला जाता है तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। बाकी ये जो है ये सब इनके रेसिप्रोकल है या फिर अपोजिट है, जैसा भी आप बोलना चाहें। चलिए फटाफट बोर्ड क्लीन करते हैं, इन रेशियो को फिर से अपन नोट डाउन करते हैं और फिर से एक बार डिस्कस करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर से मैं एक बार फ्रेश ड्राइंग बना देता हूँ। ये आपका हो गया राइट एंगल ए बी सी, यहाँ पे लगा देते हैं थीटा, जिधर थीटा होगा उधर होगा आपका बेस, ये ध्यान रखिएगा, परपेंडिकुलर बेस और ये हो गया हाइपोटेनियस। फिर से यहाँ पे सजा सजा के लिख लेते हैं, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse and tan theta is equal to perpendicular upon base. इनका reverse cosec theta is equal to hypotenuse upon base, sec theta is equal to hypotenuse upon base and cot theta is equal to base upon hypotenuse. Is that clear? फिर से तीन साइड्स हैं, आपको पता है, परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस के साथ सेटिंग हो रही है, बेस इसके साथ हो रहा है, तो शुरुआत वहीं से होगी, साइन और cos, tan theta perpendicular upon base, सबका रेसिप्रोकल। अब इसी लैंग्वेज को मैं आगे बढ़ाते हुए, मीन्स इस कंसेप्ट को आगे बढ़ाते हुए, अब मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये तो है ही रेसिप्रोकल। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, साइन थीटा जो है क्या वो कॉसेक थीटा का रेसिप्रोकल नहीं है? बोल सकते हैं भाई, क्योंकि ये अपोजिट है। वैसे ही कॉसेक थीटा जो है वो वन अपॉन साइन थीटा का रेसिप्रोकल है। That's it. क्या मतलब, सेम तो चीज़ है। फिर कॉस थीटा जो है वन अपॉन सेक थीटा का रेसिप्रोकल है, तो सेक थीटा जो है वन अपॉन कॉस थीटा का रेसिप्रोकल है। नाम को नाम से कंपेयर कर रहे हैं, साइड से नहीं, ध्यान रखिएगा। टेन थीटा, अब ये बात तो आपको क्लियर हो गई होगी कि टेन थीटा जो है वो कॉट थीटा का रेसिप्रोकल है। कॉट थीटा जो है वो वन अपॉन टेन थीटा का रेसिप्रोकल है। देखिए क्या होता है, मैथमेटिशियंस जब बैठते हैं और किसी कंसेप्ट को निकालते हैं तो 360 डिग्री में, मीन्स 360 को पकड़ के मत रखिएगा, ये बोलने का एक तरीका है, तो वो उस कंसेप्ट के चारों तरफ देखते हैं बिल्कुल थ्री डी में कि अगर ऐसा हुआ तो क्या बनेगा, अगर ऐसा हुआ तो क्या बनेगा। तो जैसे ही उन्होंने साइड को कंपेयर किया और सबको अपना अपना एक सेपरेट नाम दे दिया, राइट, साइड के अकॉर्डिंग ये फिक्स है, साइड के अकॉर्डिंग ये फिक्स है, तो उन्होंने देखा कि भाई साइन थीटा जो है वो कॉसेक थीटा भी हो सकता है, उसका अगर मैं उल्टा कर दूं, वैसे बाकी रेशियो। क्योंकि अभी एक चीज़ मैं आपको और बड़ी मज़ेदार बताने वाला हूँ, ये टेन थीटा जो है, अगर मैं साइन और कॉस को, सॉरी साइन और कॉस को मैं डिवाइड कर दूं तो भी आ जाएगा, और वो बिल्कुल इन दोनों के रेशियो के अकॉर्डिंग। कैसे, देखिए टेन थीटा यहीं पे देखते हैं अपन, मैंने क्या बोला, sine theta upon cos theta, मैं हर वैरायटी की कैलकुलेशन कर रहा हूँ जो कि अच्छा भी लगे। तो साइन थीटा मतलब पी बाय एच, ये हो गया P by H, cos theta मतलब बी बाय एच, ये हो गया। गौर करेंगे तो डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, वो कट गया, तो क्या आ गया भैया, P by B, perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस जो है वो भैया साइन और कॉस से भी आ सकता है। सिमिलरली कॉट थीटा जो है, अब ये क्या है देखिए, कॉट थीटा जो है वो टेन थीटा का रेसिप्रोकल है। तो भैया अभी मैंने क्या बोला यहाँ पे, sine theta upon cos theta. तो जब ये चेंज हुआ है तो यहाँ भी ये भी चेंज हो सकता है, तो ये क्या बन जाएगा, cos theta upon sine theta. तो रेशियो चेंज कर दीजिए भैया, बी बाय एच और ये पी बाय एच, फिर ये कट गया एच एच, तो बचा क्या, बी बाय पी। तो कॉट भी क्या है देखिए भैया, B by H, base upon hypotenuse. तो आप भी जब भी Trigonometry के कंसेप्ट पे आए तो दिमाग को एकदम खुला रखें, क्योंकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन शुरू करूँगा तो बहुत ही अजीबो-गरीब और ऊटपटांग टाइप के आपको मैं कंसेप्ट देने वाला हूँ, जो कि बुक वुक में तो नहीं मिलने वाले। बस वो मैं, जो मैंने सीखा है, जिस तरीके से सीखा है, जिस तरीके से उसको ऑब्जर्व किया है सवाल बनाते बनाते, वही चीज़ मैं आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूँ। तो ये जो पार्ट है, इनफैक्ट मैं नहीं बोलूँगा कि भाई Trigonometry के लिए, बल्कि हर एक चैप्टर को सीखने के लिए आप अपना दिमाग बिल्कुल ओपन रखें। बिल्कुल जो चीज़ हो सकता है कि हम भी ना देख पाएँ, कोई टीचर भी ना देख पाए, हो सकता है वो आप देख लें। सिर्फ किताब में जो 4 लाइनें लिखी है या 10 लाइनें लिखी है, वही 10 लाइनें ही कंसेप्ट नहीं होती है, उसके अलावा भी होता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो प्लीज़ न्यू चैप्टर है, अच्छे से सीखिए, आराम से सीखिए। मैं धीरे-धीरे आज सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ प्लस माइनस इंटू डिवाइड हर चीज़ को लेके। अब आगे बढ़ते हैं तो रेशियो वाला जो चैप्टर है उसमें डिग्री भी आएंगे। तो मैं आपको फ़िलहाल अभी डिग्रीज नहीं बताऊंगा। डिग्री मीन्स थीटा, 30 डिग्री, 30, 45, 60, 90 डिग्री जो एंगल अपन ये बोलते हैं, ये वाले, ये 90 डिग्री, 90 डिग्री तो आप सुनते हुए आ रहे हैं। वैसे ही आपके और भी होते हैं, और ये होती है 360 तक के डिग्रीज होती हैं बिल्कुल। तो अपन 360 तक नहीं जाएंगे, फिलहाल टेंथ में हमारे पास 0 से लेकर 90 डिग्री तक के हैं। तो आज हम एक छोटा सा इसके बाद, क्योंकि इन्हीं कंसेप्ट में प्लस माइनस इंटू डिवाइड आपको आता है, पावर एंड एक्सपोनेंट भी आपको अच्छे से आता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी आता है, फ्रैक्शन कैसे सॉल्व करते हैं, इन्हीं सब वर्ड्स को लेके आपको सवाल बनाने हैं। कोई भी नई चीज़ नहीं है। Simple sine theta, sine theta अगर ऐड होता है तो 2 sine theta, sine theta sine theta multiply होता है तो साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर। चलिए अब ये रेशियो बताने के बाद आपके कुछ फॉर्मूले और हैं, लेकिन फ़िलहाल इस चैप्टर में आपको सीधा डिग्रीज के बारे में बताया गया। तो हम डिग्रीज डिस्कस कर लेते हैं, कैसा है, क्या है, किस तरीके से वो टेबल आपको याद करना है और समझना है। तो ये पॉइंट अगर ना क्लियर हुआ हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, या वीडियो को फिर से पीछे जाके देखिए कौन सी साइड किससे मिल रही है, क्यों मिल रही है, कैसे मिल रही है, सारी चीज़ें मैंने आपको अभी बताया है। तो आराम से इसको देखिए, ठीक है। नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर एक बार इसको इंट्रोडक्शन बिल्कुल दूंगा और उसके बाद ही सवाल शुरू करूंगा। चलिए फटाफट अपन चलते हैं Trigonometry टेबल पे। चलिए हेडिंग डालते हैं अपन फिर से, ठीक टेबल।
ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल। अब देखिए, कुछ स्पेशल आपको एंगल दिए गए हैं, डिग्री दिए गए हैं, उन एंगल से ही आपको खेलना है। तो ऐसा नहीं है कि इन एंगल के अलावा बाकी एंगल होते ही नहीं हैं, बिल्कुल होते हैं। डिग्री एक भी होती है, एंगल एक भी होता है, एक डिग्री का भी एंगल होता है, दो डिग्री का भी होता है, तीन डिग्री का भी होता है। लेकिन यहाँ पे जो आपको एंगल्स दिए गए हैं ये सिलेबस के अकॉर्डिंग और प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो इन एंगल का बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल लाइफ में यूज़ होता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक रिसर्च के बाद ही आपको दी गई है। जैसे कि हम स्पेशली बात कर रहे हैं कि हमारा जो राइट एंगल जो triangle है उसमें 90 डिग्री होता है। तो एक छोटी सी चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि राइट एंगल triangle आखिर इतना क्यों इम्पोर्टेंट है, ये 90 डिग्री होना क्यों इम्पोर्टेंट है। भाई कोई भी चीज़ आप इमेजिन कीजिए जो स्ट्रेट खड़ी है, चाहे वो कुछ भी हो, जो हमने बनाया है, पेड़ पौधे तो चलो अच्छी बात है, वो तो जड़ से मजबूत होते हैं, लेकिन कोई भी बिल्डिंग, कोई भी फ्लाईओवर, कोई भी चीज़, पिलर हो गए आपके जो घर बनते हैं, अगर ये प्रॉपर अगर आपके राइट एंगल पे नहीं हुए तो मैं आपको ये चीज़ बिल्कुल क्लियरली बोलना चाहूँगा, मजबूत तो होगा लेकिन रियल में उसकी जो लाइफ होना चाहिए वो नहीं रहेगी। इसीलिए राइट एंगल triangle मीन्स जब कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट में अगर आप जाके देखेंगे तो वहाँ पे बिल्कुल स्केलिंग के साथ उसको मेजरमेंट करके पिलर को स्ट्रेट खड़ा किया जाता है, नहीं तो फिर बिल्डिंग की लाइफ, क्योंकि देखिए पिलर के ऊपर तो और भी ऊपर छत होगी, वो उस पर प्रेशर डालेगी, तो ज़रा सा भी अगर वो आगे पीछे या तिरछा रहा तो उसकी स्ट्रेंथ जो है वो वीक हो जाएगी। मीन्स अगर कोई चीज़ 30 साल 40 साल चलने वाली है तो उसकी उम्र डेफिनेटली 2 साल 5 साल पहले वो क्रैक हो जाएगा। इसीलिए right angle triangle means 90 degree पर ज़्यादा डिस्कस किया जाता है। और वैसे ही बाकी सारी डिग्री जो हमको दी गई है कहीं कहीं पे बहुत सारे प्लेस पे उसका यूज़ किया जाता है। एक और डिग्री है 45 डिग्री, उसके बारे में भी आपको मैं कुछ एक अच्छी सी चीज़ बता दूं। कभी आपने देखा होगा एक स्पोर्ट्स होता है जिसमें हम बॉल को ऐसा फेंकते हैं, पैराबोला भी बोलते हैं इसको, प्रोजेक्टाइल मोशन भी बोला जाता है, ये आप इलेवेंथ में देखेंगे। तो अगर आपको ये मैक्सिमम डिस्टेंस पे फेंकना है, क्लियर है, अगर कोई बॉल आपकी रखी है, आपको इसको मैक्सिमम डिस्टेंस पे फेंकना है, तो ये जो एंगल है ये आपका 45 डिग्री होना मस्ट है। ऐसा प्रैक्टिकली बताया भी गया है और ऐसा होता भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ बोल दिया गया है। 45 डिग्री पे अगर आप किसी चीज़ को फेंकते हैं तो वो ज़्यादा दूर पे जाएगी। इसीलिए तो इस डिग्री को बनाने के लिए जो प्लेयर्स हैं वो प्रैक्टिस करते हैं कि भाई बाय डिफ़ॉल्ट हम हाथ हमारा ऐसा सेट हो जाए कि एंगल खुद ब खुद बन जाए और हम ज़्यादा दूर उसको फेंक पाएँ। क्लियर है? तो एंगल को यहाँ पे प्लीज़ आप इग्नोर ना करें, ये सारी चीज़ें प्रूव्ड है, ज़रूरी है और आगे आपको फ्यूचर में काम भी आने वाली है। ओके, तो चलिए टेबल हम डिस्कस करते हैं। हाँ जी बच्चों, चलिए फटाफट डिग्री लिखते हैं। जैसे कि पहली डिग्री हो गई आपकी ज़ीरो डिग्री, राइट। सेकंड है आपकी thirty degree, then after forty five degree, फिर है आपका सिक्सटी और लास्ट में आपका है नाइन्टी डिग्री। यहाँ पे हमने जो तीन रेशियो देखे थे उन्हीं रेशियो के बेस पे हम ये सारी डिग्री निकालेंगे। बुक में रेडीमेड आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है टेबल, आप उसको रट सकते हैं, लेकिन मैं एक छोटा सा कंसेप्ट बता रहा हूँ। वो कंसेप्ट आपको कहीं भी कोई भी यूट्यूब में आपको मिल जाएगा, लेकिन फिर भी मैं जिस तरीके से थोड़ा सा करेक्शन करते हुए बता रहा हूँ आप उसको भी ट्राई कीजिए, क्योंकि टेबल में हमको रैंडमली कुछ भी भैया छः रेशियो तो आपके ये हो गए, प्लस ये हो गए आपके पाँच डिग्रीज, तो भैया सिक्स फाइव ज़ा थर्टी वैल्यूज़ आप कैसे याद रखेंगे? एक भी वैल्यू अगर गलत निकल गई तो आपका सवाल तो गलत हो जाएगा। चलिए क्या करना है, कहानी शुरू कहाँ से हुई है? ज़ीरो से। चलिए ज़ीरो से शुरू करते हैं। ये एक नंबर है, डिग्री नहीं है। ज़ीरो वन टू थ्री फोर, मैंने फोर तक गिनती आपके यहाँ पे नंबर्स लिख लिए हैं। लास्ट में नंबर आया फोर, उससे मैंने कर दिया इसको डिवाइड, ठीक है। इसके बाद मैंने इसको कर दिया मान लीजिए सिंप्लीफाई, और उसके बाद मैंने निकाल लिया रूट। क्लियर? ये कुछ एक्सपेरिमेंट किए गए हैं जो कि मैं आप तक पहुंचा रहा हूं और उसके बाद आपको आंसर मिल जाएगा। तो इस पूरी कहानी को सॉल्व करने के बाद जो वैल्यू आई वो वैल्यू होगी आपके साइन थीटा की। साइन थीटा आपको पता है किसका रेशियो है, ये परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो अगर इस, इस डिग्री से साइड अगर आपकी टकराई तो आप कैलकुलेट करके उसका आंसर निकाल सकते हैं एज अ न्यूमेरिकल वैल्यू। तो zero divided by four mean zero, zero का रूट ज़ीरो। इसलिए मैंने एक लाइन में आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। इसी चीज़ को अलग-अलग तीन लाइन में स्टेप में आपको सॉल्व नहीं करना है। हम्म, वन डिवाइडेड बाय फोर कैंसिल तो नहीं करना है, लेकिन फिलहाल वन का रूट वन और फोर का root two, two by four cancel हो सकता है, तो यहाँ बचा वन और यहाँ बचा टू, तो वन का रूट वन, टू का फिलहाल नहीं निकालना है, मतलब निकालना चाहे तो निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है, तो इसको मैं ऐसा डेकोरेट कर लिया। थ्री बाय फोर भी कैंसिल नहीं हो रहा है, तो थ्री का रूट ये हो गया फोर का root two, four by four one, और वन का रूट आपको पता है वन। यहाँ तक के कोई कहानी में कोई डाउट? फिर से zero, thirty, forty five, sixty, ninety, clear है। बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, इधर से तीस का फ़र्क है, इधर से तीस का फ़र्क है और यहाँ से फिफ्टीन का फ़र्क है, क्योंकि कुछ स्टैंडर्ड केस में ये सब डिग्री आपको दी गई है। जैसे कि मैंने आपको 90 डिग्री का इंट्रोडक्शन दे दिया और 45 डिग्री का दे दिया, तो ये भी कहीं-कहीं पे आपके यूज़ होते हैं। तो ये ऐसे गैप में बनाए गए हैं। क्लियर? यहाँ भी आप देख सकते हैं 15 का ही फ़र्क है। हम्म। तो ये जो मैंने आपको बताया जो डिफरेंस है, यहाँ पे 30 का, या 15 फिर 15, फिर इधर से अगर आप देखेंगे, इसीलिए मैंने पहले बताया स्टार्टिंग से 30, एंडिंग से 30 और बीच में 15 का फ़र्क है। यही सेम आगे बढ़ता हुआ जाएगा। शुरुआत में कितना 30 का, तो 90 में 30 जोड़ दीजिए तो आपका आ गया 120। ऐसे ही कहानी आपकी चलते जाएगी 360 तक। हम्म, तो ये वैल्यूज़ आपकी निकल गई zero by four, one by four, two by four, three by four, four by four, ये वैल्यू आ गई। ठीक है भैया, साइन तो आ गया। कॉस के लिए क्या करना है, कोई टेंशन नहीं है। कॉस जो है वो इसका पूरा रिवर्स है, मीन्स पहली वैल्यू को आखिरी में और आखिरी वैल्यू को पहली में, मतलब रिवर्स फॉर्म में जमा दीजिए। 90 पे क्या है भैया वन, यहाँ पे क्या है थ्री बाय टू, ये आपका एज इट इज़, फिर वन बाय टू और 90 पे ज़ीरो। बढ़िया है। एक चीज़ मैंने अभी आपको रेशियो में बताया था कि टेन थीटा जो है परपेंडिकुलर अपॉन बेस है, ये बताया था, और ये जो है ये sine theta upon cos theta भी है, ये भी मैंने आपको बताया था, याद होगा। तो अब साइन थीटा कॉस थीटा मेरे ख्याल से आप हिंट समझ गए होंगे कि इसको और इसको अगर मैं डिवाइड कर दूं तो क्या आ जाएगा, टेन थीटा। दैट मीन्स अगर ये इससे डिवाइड हो रहा है तो मीन्स हर एक वैल्यू डिवाइड होगी, तो टेन थीटा का सारा का सारा रिजल्ट आ जाएगा। चलिए zero divided by one zero, root two root two sorry two two cancel हुआ तो बचा रूट थ्री, यहाँ पे root two root two cancel हुआ तो बचा वन, फिर अगेन टू टू, एक मिनट यहाँ पे छोटा सा करेक्शन होगा, यहाँ पे आएगा वन बाय रूट थ्री, यहाँ पे आ गया वन बाय रूट थ्री, क्योंकि ये इंटरचेंज रेसिप्रोकल होगा। यहाँ पे टू टू कैंसिल हुआ तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, और ज़ीरो को वन से अपन काटेंगे तो आंसर आएगा infinity, which is called undefined. हम्म, तो ये हो गया साइन कॉस टेन।
अगेन रेशियो मैं फिर से बता रहा हूँ, अब आपका रेशियो आने वाला है, ये तीनों रेशियो अब आप खुद ध्यान रखेंगे। मेनली ये तीन ही आपको याद होना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, पूरा याद हो जाता है और अच्छी बात है। अब क्या है साइन कॉस टेन, इसके बाद क्या आता है आपका कॉट, इसके बाद आता है आपका सेक और इसके बाद आता है आपका कॉसेक। फटाफट तो कॉट जो है वो किसका रेसिप्रोकल है, टेन थीटा का। सेक जो है वो किसका रेसिप्रोकल है, कॉस का, और कॉसेक जो है वो किसका रेसिप्रोकल है, साइन का। तो प्लीज़ बच्चों इतनी मेहनत कीजिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो। ये जितने भी रिजल्ट निकले हैं इसके अकॉर्डिंग आप चेंज करते जाएंगे। जैसे कॉट बोला है तो कॉट क्या है, टेन का रेसिप्रोकल, तो ज़ीरो का रेसिप्रोकल क्या होगा, ज़ीरो। इसको पलट दीजिए, वन, वन का कुछ नहीं होना है, इसको पलट दीजिए, इन अनडिफाइंड को वैसे ही रहने दीजिए। सेक कॉस का रेसिप्रोकल है तो वन का one, root three by two means two by three, one by root two का टू और टू बाई वन का टू और ज़ीरो का ज़ीरो। तो ऐसे ही आप पूरे के पूरे बाकी तीन जो रेशियो है वो कंप्लीट कर लीजिए। तो बच्चों ये तो हुआ trigonometry रेशियो जो आपके RD Sharma के अकॉर्डिंग है, फर्स्ट चैप्टर। फिर इसके बाद आइडेंटिटी है। अभी हम इसके ही कुछ सवाल नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल आप ये सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। एक दो दिन में फिर से मैं वीडियो लाऊंगा, उसमें हम ये कहानी फिर से रिवाइज करेंगे और उसके बाद देखेंगे हम सवाल। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों से शेयर कीजिए जिनकी रिक्वायरमेंट है, और प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.